बच्चों नमस्कार, Gyansindhu Coaching classes पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज हार्ट टचिंग स्टोरी पढ़ते हैं। दिल को छू जाने वाली कहानी है बलिदान। एक किसान जीवन की महागाथा इस कहानी में आपको सुनने को मिलेगी कि एक किसान कितना अपने खेतों को प्रेम करता है और उन खेतों से मरने के बाद भी वो किसान अलग नहीं होता है। चलिए एक बार शेयर कर दीजिए। और मैंने आपको आपकी प्लेलिस्ट में दे दिया है, क्या-क्या दे दिया है आप सभी जानते हैं। आपकी प्लेलिस्ट 2022 के लिए बनी हुई है। मैंने आपकी प्लेलिस्ट में गद्य के पूरे पाठ यानी कि गद्य के सारे चैप्टर करवा दिए हैं और पद्य भी आधे से ज़्यादा कंप्लीट हो चुका है। संस्कृत भी 3 पार्ट करवा चुके हैं और अब ये कहानी में, और कल हमने थोड़ी सी व्याकरण भी करवाई थी। कहानी कुछ यूं चलती है कि मनुष्य की आर्थिक अवस्था का सबसे ज्यादा असर उसके नाम पर पड़ता है। मनुष्य की आर्थिक अवस्था का सबसे ज्यादा असर उसके नाम पर पड़ता है। मौजे बेला के ठाकुर जब से कांस्टेबल हो गए हैं, उनका नाम मंगल सिंह हो गया है। अब उन्हें कोई मंगरू कहने का साहस नहीं कर सकता। कल्लू अहीर ने जब से हलके के थानेदार साहब से मित्र का, मित्रता कर ली है और गांव का मुखिया हो गया है, उसका नाम कालिका दीन हो गया है। यानी कल्लू से कालिका दीन, मंगरू से सीधा मंगल सिंह। ये आदमी की आर्थिक अवस्था है। जब भी वो पावर में आता है तो उसका नाम अक्सर बदल जाया करता है, जब भी पावर गिरती है तो उसका नाम अक्सर बदलता है। अब उसे कोई कल्लू कहे तो आंखें लाल पीली करता है। इसी प्रकार हरखचंद कुर्मी अब हरखू हो गया है, ये उसके उल्टा हो गया है। जो कभी हरखचंद हुआ करता था, आज से 20 साल पहले उसके यहां शक्कर बनती थी, कई हल की खेती होती थी और कारोबार खूब फैला हुआ था, लेकिन विदेशी शक्कर की आमद ने उसे मटिया मेट कर दिया। यानी जब विदेशों से शक्कर आयात कर, होने लगी तो उसके शक्कर को कोई नहीं पूछ रहा था। धीरे धीरे कारखाना टूट गया, जमीन टूट गई, ग्राहक टूट गए और अब वह भी टूट गया। 70 वर्ष का बूढ़ा जो एक तकिएदार माचे पर बैठा हुआ नारियल पिया करता था, अब सिर पर टोकरी लिए खाद फेंकने जाता है। परंतु उसके मुख पर भी एक प्रकार की गंभीरता, बातचीत में अब भी एक प्रकार की अकड़, चाल ढाल में अब भी एक प्रकार का स्वाभिमान भरा हुआ है। इन पर काल की गति का प्रभाव नहीं पड़ा। रस्सी जल गई पर बल नहीं टूटा। भले ही दिन मनुष्य के चरित्र पर सदैव के लिए अपना चिन्ह छोड़ जाते हैं। हरखू के पास अब केवल पांच बीघा जमीन है, केवल दो बैल हैं, एक हल की खेती होती है। कितनी? एक हल की खेती होती है। लेकिन पंचायतों में आपस की कलह में उसकी सम्मति अब भी सम्मान की दृष्टि से देखी जाती है। वो जो बात कहता है बेलाग कहता है और गांव के अनपढ़े उसके सामने मुंह नहीं खोल सकते। हरखू ने अपने जीवन में कभी दवा नहीं खाई, यानी कभी बीमार नहीं हुआ। वो बीमार जरूर पड़ता है, कुंवार मास में मलेरिया से कभी नहीं बचता था, लेकिन दस पाँच दिन में वो बिना दवा खाए ही भला चंगा हो जाता था। इस वर्ष भी कार्तिक में बीमार पड़ा और ये समझकर कि अच्छा तो हो ही जाऊंगा, उसने कुछ परवाह न की, परंतु अब की ज्वर मौत का परवाना लेकर चला था। एक सप्ताह बीता, दूसरा सप्ताह बीता, पूरा महीना बीत गया, पर हरखू चारपाई से न उठा। अब उसे दवा की जरूरत मालूम हुई। उसका लड़का गिरधारी कभी नीम के सींके पिलाता, कभी गुर्च का सत पिलाता, कभी गदापूर्णा की जल जड़ पिलाता, पर इन औषधियों से कोई फायदा न होता था। हरखू को अब विश्वास हो गया कि अब संसार से चलने के दिन आ गए हैं। एक दिन मंगल सिंह उसे देखने गए। बेचारा टूटी खाट पर पड़ा राम राम जप रहा था। मंगल सिंह ने कहा, बाबा बिना दवा खाए अच्छे नहीं होगे, कुनैन क्यों नहीं खाते? हरखू ने उदासीन भाव से कहा, तो लेते आना। दूसरे दिन कालिका दीन ने आकर, बाबा दो चार दिन कोई दवा खा लो, अब तुम्हारी जवानी की देह थोड़े है कि बिना दवा आप दर्पण के अच्छे हो जाओगे। यानी अब एक दिन मंगल सिंह आया था तो उससे हरखू ने क्या कहा कि भैया तुम दवा फिर लेते आना बाजार से। अब मंगल सिंह लौट के वापस नहीं आया। दूसरे दिन कालिका दीन आ टपके और कहा कि बाबा आप दो चार दिन कोई दवा खा लो, जवानी की देह नहीं है जो आप बिना दवा अच्छे हो जाओगे। अब देखिए हरखू ने उसी मंद भाव से कहा, तो लेते आना, लेकिन रोगी को देख आना एक बात है। समझिएगा, रोगी को देख आना एक बात है और दवा लाकर उसे देना दूसरी बात है। पहली बात शिष्टाचार से होती है और दूसरी सच्ची संवेदना से। सच्ची संवेदना आपके प्रति जिसकी होगी, दवा आपको वो ला करके देगा, और सच्ची संवेदना तो घर वालों के अलावा और किसी की नहीं होती बच्चा।
समझिएगा, इस कहानी से हमें समझ, समझना है कि हमारा आखिर वास्तविक यथार्थ जीवन क्या है, जीवन की सच्चाई क्या है। लोग आपकी फ़ोन पर खबर लेंगे, भैया वो चोट लगेगी, वो ठ-, वो लगी थी, वो सही हुई, अरे भैया वो पैर आपका टूट गया था, क्या रहा हालचाल, ठीक है अब, अच्छा चलिए चलिए चलिए, मस्त मस्त। अगर आप कह दीजिए, अगर आपको द-, तमाम दवाएं बताएंगे लोग, तमाम, अरे उसमें वो, वो वाली जड़ पीस कर जो है बांधो, भैया हमारे यहाँ नहीं मिलती, आप क्या मिलती है? हाँ मेरे यहाँ बहुत लगी। भैया तो फिर कब आओगे? आ, देखो यार टाइम नहीं है अब यार, टाइम देखो भैया टाइम चार दिन तो मिलेगा नहीं। ऐसे आदमी आपको बताएगा। उसके गांव में लगी हुई फ्री की जड़ी भी वो आपको, एक बाइक में पेट्रोल लग जाएगा, सौ किलोमीटर आपका गांव है, पचास किलोमीटर गांव है, तो वो आपका केवल फोन पे हाल लेगा। सच्ची संवेदना आपसे नहीं है। अगर वो आपको दवा ला के दे दे तो उसी को कहते हैं सच्ची संवेदना। न मंगल सिंह ने खबर ली, न कालिका दीन ने, न किसी तीसरे नहीं ने। हरखू दालान में खाट पर पड़ा रहता। मंगल सिंह कभी नजर आ जाते तो कहता, भैया वो दवा नहीं लाए। मंगल सिंह कतरा कर निकल जाते। कालिका दीन दिखाई देते तो उनसे भी यही प्रश्न करता, लेकिन वो भी नजर बचा लेता। या तो उसे ये सूझता ही नहीं था कि दवा पैसों के बिना नहीं आती, या वो पैसों को जान से भी प्रिय समझता था, अथवा वो जीवन से निराश हो गया था। उसने कभी दवा के दाम की बात नहीं की। दवा ना आई, उसकी दशा दिनों दिन बिगड़ती चली गई। यहाँ तक कि पाँच महीने कष्ट भोगने के बाद उसने ठीक होली के दिन शरीर त्याग दिया। आह, गिरधारी ने उसका शव बड़ी धूमधाम से निकाला, क्रियाकर्म बड़े हौसले से किया, कई गांव के ब्राह्मणों को निमंत्रित किया। बेला में होली न मनाई गई। बेला एक गांव था, बात समझ रहे हैं, बेला क्या है, गांव है। न अबीर न गुलाल उड़ी, न डफली बजी, न भंग की नालियां बही। कुछ लोग मन में हरखू को कोसते जरूर थे कि बुढ़े को आज ही मरना था, दो चार दिन पहले नहीं मर सकता था, या दो चार दिन बाद नहीं मर सकता था। लेकिन इतना निर्लज्ज कोई न था कि शोक में आनंद मनाता। वो शहर नहीं था जहां कोई किसी के काम में शरीक नहीं होता, जहां पड़ोसी के रोने पीटने की आवाज हमारे कानों तक नहीं पहुंचती। वो गांव था। क्या था? गांव था। गांव में संवेदनाएं आज भी थोड़ी बहुत जिंदा हैं। हरकू के खेत गांव वालों की नजर पर जड़े हुए थे। पांच बीघा जमीन कुएं के निकट, खाद पांच से लदी हुई मेड़ बांध से ठीक थी। उनमें तीन तीन फसलें पैदा होती थीं। हरखू के मरते ही उन पर चारों ओर से धावे होने लगे। गिरधारी तो क्रियाकर्म में फंसा हुआ था। उधर गांव के मंचले किसान लाला ओंकार नाथ को चैन न लेने देते थे। अब लाला ओंकार नाथ जो थे वो वाकई जमींदार थे, ठीक है, वास्तविक जमींदार वो थे, और ये लोग जमीन जोतने वाले किसान थे, मंच छोटे किसान।
तो अब लाला ओंकारनाथ को चैन न लेने देते थे, नजराने की बड़ी रकमें पेश हो रही थी। मतलब पहले नजराना पेश करके ज़मीन को ले लिया जाता था कि मैं भैया, मतलब जैसे आजकल आप ठेके में ज़मीन दे देते हैं कि पाँच बीघे है आपके, पाँच हज़ार मैं साल में लूँगा एक बीघे का, आपको ज़मीन किराए पर दे रहा हूँ, तो किराए पर वही नजराना होता था। वो मासूल उसको लोग, कुछ लोग चंदा बोलते थे, कुछ लोग ज़मींदारी का टैक्स बोलते थे। कोई साल भर का लगान पेशगी देने को बात तैयार था, कोई नजराने की दूनी रकम का दस्तावेज लिखने को तुला हुआ था, लेकिन ओंकार सबको टालते रहते थे। उनका विचार था कि गिरधारी का हक सबसे ज्यादा है, वो अगर दूसरों से कम भी नजराना दे तो खेत उसी को देना चाहिए। अस्तु जब गिरधारी क्रियाकर्म से निवृत्त हो गया और चैत का महीना भी समाप्त होने को आया, तब जमींदार साहब ने गिरधारी को बुलाया और उससे पूछा, खेतों के बारे में क्या कहते हो? गिरधारी ने रो कर कहा, अरे उन्हीं खेतों का ही आसरा है, जोतूंगा नहीं तो क्या खाऊंगा, क्या करूंगा। ओंकार नाथ बोले, अरे नहीं, जरूर जो तो खेत तुम्हारे हैं, अब मैं तुमसे छोड़ने को नहीं कहता हूं। हरखू ने उन्हें बीस साल तक जोता, अब उन पर तुम्हारा हक है। लेकिन तुम देखते हो अब जमीन की दर कितनी बढ़ गई है, और तुम आठ रुपए बीघे पर जोतते थे, मुझे दस रुपए मिल रहे हैं, और नजराने के रुपए सो अलग मिल रहे हैं। अब तुम्हारे साथ रियायत करके लगान वही रखता हूँ, पर नजराने के रुपए भाई तुम्हें देने पड़ेंगे। देखिए गिरधारी। अब गिरधारी बोला, क्या बोला? देखिए चाल चलने लगा। सरकार, मेरे घर में तो इस समय रोटियों का भी ठिकाना नहीं है, इतने रुपए कहां से लाऊं? जो कुछ जमा जथा था दादा के काम में उठ गई, अनाज खलिहान में है, लेकिन दादा के बीमार हो जाने से उपज भी अच्छी नहीं हुई, रुपए कहां से लाऊं? ओंकार नाथ क्या बोला, अरे भाई ये सच है, लेकिन मैं इससे ज्यादा रियायत नहीं कर सकता। मैं आपसे देखो वो जरूर लूंगा। क्या? नजराना। गिरधारी बोला, नहीं सरकार, ऐसा न कहिए, नहीं तो हम बिना मारे मर जाएंगे। आप बड़े होकर कहते हैं तो बैल बधिया बेचकर पचास रुपया कर सकता हूं, इससे बेशी की ज्यादा की हिम्मत नहीं पड़ती। ओंकार चिढ़कर बोला, अरे तुम समझते हो समझते होगे कि हम ये रुपए लेकर घर में रख लेते हैं और चैन की बंसी बजाते हैं, लेकिन हमारे ऊपर जो कुछ गुजरती है हम ही जानते हैं। यही कहीं ये चंदा कहीं वही इनाम, इनके मारे कचूमर निकल जाता है। बड़े दिन में सैकड़ों रुपए डालियों में उड़ जाते हैं, जिसे डाली न दो वही मुंह फुलाता है। जिन चीज़ों के लिए लड़के तरस कर रह जाते हैं उन्हें बाहर से मंगा कर डालियों में सजाता हूँ। उस पर कभी कानून गो आ गए और कभी तहसीलदार, कभी डिप्टी साहब का लश्कर आ गया। सब मेरे मेहमान होते हैं। अगर ना करूँ तो नक्कू बनूं और सबकी आंखों में कांटा बन जाऊं। अरे साल में हजार बारह सौ मोदी को इस रसद खुराक के मद में देने पड़ते हैं। ये सब कहां से आवे? बस यही जी चाहता है कि छोड़कर निकल जाऊं, लेकिन हमें तो परमात्मा ने इसलिए बनाया है कि एक से रुपया सता कर लें और दूसरे को रो रो कर दें, यही हमारा काम है। और तुम्हारे साथ इतनी रियायत कर रहा हूं, लेकिन तुम इतनी रियायत पर भी खुश नहीं होते। तो हरी इच्छा, नजराने में एक पैसे की भी रियायत नहीं होगी गिरधारी लाल। अगर एक हफ्ते के अंदर दाखिल करोगे तो खेत जोतने पाओगे, नहीं तो नहीं, मैं दूसरा प्रबंध कर दूंगा। इतना एपिसोड यहां तक था। अब कहानी आपकी आगे की ओर चलती है और आगे की कहानी सुनिए। गिरधारी उदास होकर घर आया। सौ रुपए का प्रबंध करना उसके काबू के बाहर था। सोचने लगा, अगर दोनों बैल बेच दूं तो खेत ही लेकर क्या करूंगा, घर बेचूं तो यहां लेने वाला ही कौन है। और फिर बाप दादों का नाम डूबता है। चार पांच पेड़ हैं, लेकिन उन्हें बेच कर पच्चीस रुपए और तीस रुपए से अधिक नहीं मिलेंगे। उधार लूंगा तो देता कौन है। अभी बनिए के पचास रुपए सिर पर चढ़े हैं, वो एक पैसा भी न देगा। घर में गहने भी तो नहीं है, नहीं उन्हीं को बेचता। ले देकर एक हंसली बनवाई थी, वो भी बनिए के घर पड़ी हुई है। साल भर हो गया, छुड़ाने की नौबत न आई। गिरधारी और उसकी स्त्री सुभागी दोनों ही इसी चिंता में पड़े रहते, लेकिन कोई उपाय न सूझता था। गिरधारी को खाना पीना अच्छा न लगता, रात को नींद न आती। खेतों के निकलने का ध्यान आते ही उनके हृदय में हुक सी उठने लगती। हाय, वो भूमि जिसे हमने वर्षों जोता, जिसे खाद से पाटा, जिसमें मेड़े रखी, जिसमें मेड़े बनाई, उसका मजा अब दूसरा उठाएगा। ये विचार आता और उनका कलेजा फट जाता। ये खेत गिरधारी के जीवन के अंश थे। क्या थे ये खेत? गिरधारी के जीवन के अंश हो गए थे। उनकी एक एक अंगुल भूमि उसके रक्त से रंगी हुई थी। उनका एक एक परमाणु उसके पसीने से तर हो गया था। उनके नाम उसकी जिह्वा पर उसी तरह आते थे जिस तरह अपने तीनों बच्चों के। कोई चौबीस चौबीसों था, कोई बाईसों था, कोई नाले वाला, कोई तलैया वाला। इन नामों के स्मरण होते ही खेतों का चित्र उसकी आंखों के सामने खिंच जाता। देखिए बच्चों, अपने अपने खेतों के ग्रामीण क्षेत्रों में नाम रखते हैं। अरे वो तलैया वाला खेतवा है ना, अरे वो पुरबे वाला खेतवा है ना, तो ऐसे नाम रखे जाते हैं। वो बरगदवा वाला, वो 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 पिपरिया वाला, ऐसे नाम खेतों के रखे जाते हैं। तो ऐसे नाम, जैसे ही नाम याद आते और किसानों की आंखों में केवल एक ही सपना होता है, फसल कब कटेगी, कटेगी तो कितना बचेगा, बचेगा तो कितना बचेगा, और उतना बचेगा तो मैं उसमें क्या क्या करूंगा। सारे सपने खेतों पर टिके होते हैं। वो इन खेतों की चर्चा इस तरह करता मानो वे सजीव हैं, मानो उसके भले बुरे के साथी हैं। उसके जीवन की सारी आशाएं, सारी इच्छाएं, सारे मंसूबे, सारी मन की मिठाइयां, सारे हवाई किले इन्हीं खेतों पर अवलंबित थे, यानी टिके हुए थे। इसके बिना वो जीवन की कल्पना ही नहीं कर सकता था और वही अब हाथ से निकल जाते निकले जाते हैं। वो घबरा कर घर से निकला और घंटों उन्हीं खेतों की मेड़ों पर बैठा हुआ रोता, मानो उससे विदा हो रहा हो। इस तरह एक सप्ताह बीत गया और गिरधारी का कोई बंदोबस्त नहीं कर सका। आठवें दिन उसे मालूम हुआ कि कालिका दीन ने सौ रुपए नजराने देकर दस रुपए बीघे पर खेत ले लिए। गिरधारी ने एक ठंडी सांस ली। एक क्षण बाद वो दादा का नाम लेकर बिलक बिलक कर रोने लगा। उस दिन घर में चूल्हा नहीं जला। ऐसा मालूम होता था मानो हरखू आज ही मरा हो। अगर आप सभी को ये स्टोरी पसंद आ रही है तो शेयर जरूर कर देना। लेकिन सुभागी यूं चुपचाप बैठने वाली स्त्री न थी। वो क्रोध से भरी हुई कालिका दीन के घर गई और उसकी स्त्री को खूब लथेड़ा। कल का बानी आज का सेठ खेत जोतने चले हैं, देखें कौन मेरे खेत में हल ले जाता है, अपना और उसका लोहू एक कर दूं। पड़ोसियों ने उसका पक्ष लिया। सब तो हैं, आपस में ये चढ़ा उतरी नहीं करना चाहिए। नारायण ने धन दिया तो क्या गरीबों को कुचलते फिरेंगे? सुभागी ने समझा मैंने मैदान मार लिया। उसका चित्त शांत हो गया, किंतु वायु जो पानी में लहरें पैदा करती हैं, वृक्षों को जड़ से उखाड़ डालती हैं, सुभागी तो पड़ोसियों की पंचायत में अपने दुखड़े रोती और कालिका दीन की स्त्री से छेड़ छेड़ लड़ती। इधर गिरधारी अपने द्वार पर बैठा हुआ सोचता, अब मेरा क्या हाल होगा, अब ये जीवन कैसे कटेगा, ये लड़के किसके द्वार पर जाएंगे। मजदूरी का विचार करते ही उसका हृदय व्याकुल हो जाता। इतने दिनों तक स्वाधीनता और सम्मान का सुख भोगने के बाद अधम चाकरी की शरण लेने के बदले वो मर जाना अच्छा समझता था। वो अब तक गृहस्थ था, उसकी गणना गांव के भले आदमियों में थी, उसे गांव के मामले में बोलने का अधिकार था। उसके घर में धन न था पर मान था, सम्मान था। नाई, बढ़ई, कुम्हार, पुरोहित, भाट, चौकीदार, ये सब उसका मुंह ताकते थे। अब यह मर्यादा कहाँ? अब कौन उसकी बात पूछेगा, कौन उसके द्वार पर आवेगा? अब उसे किसी के बराबर बैठने का, किसी के बीच में बोलने का हक नहीं रहा। अब उसे पेट के लिए दूसरों की गुलामी करनी पड़ेगी। अब पहर रात के, अब पहर रात रहे कौन बैलों को नांद में लगावेगा? वो दिन अब कहाँ जब गीत गा गा कर हल चलाता था, अपने लहलहाते हुए खेतों को देखकर फूला न समाता था। खलियान में अनाज का ढेर सामने रखे अपने को महाराज, महाजन महाराजा समझता था। अब अनाज के टोकरे भर भर कर कौन लावेगा? अब खत्ते कहाँ, बखार कहाँ? यही सोचते सोचते गिरधारी की आंखों से आंसू की झड़ी लग जाती।
गांव के दो चार सज्जन जो कालिका दीन से जलते थे, कभी कभी गिरधारी को तसल्ली देने आ जाया करते थे, पर वो उनसे भी खुलकर न बोलता। उसे मालूम होता था कि मैं सबकी नज़र में गिर गया हूं। अगर कोई समझाता कि तुमने क्रियाकर्म में व्यर्थ इतने रुपए उड़ा दिए तो उसे बहुत दुख होता। वह अपने उस काम पर जरा भी न पछताता। मेरे भाग्य में जो लिखा है वो होगा, पर दादा के ऋण से ऋण हो गया। उन्होंने अपनी जिंदगी में चार बार खिलाकर खाया, क्या मरने के पीछे इन्हें पिंडे पानी को तरसाता। इस प्रकार तीन मास बीत गए और आषाढ़ आ पहुंचा। आकाश में घटाएं आई, पानी गिरा, किसान हल जुए ठीक करने लगे, बढ़ई हलों की मरम्मत करने लगा। गिरधारी पागल की तरह कभी घर के भीतर जाता, कभी बाहर जाता, अपने हलों को निकाल निकाल कर देखता, उसकी मुठिया टूट गई है, इसकी फाल ढीली हो गई है, जुए में सैला नहीं है। ये देखते देखते वो एक क्षण को अपने आप को भूल गया। दौड़ा हुआ बढ़ई के यहाँ गया और बोला, रज्जू मेरे हल भी बिगड़े हुए हैं, चलो बना दो। रज्जू ने उसकी ओर करुणा के भाव से देखा और अपना काम करने लगा। गिरधारी को होश आ गया। गिरधारी नींद से जागा और चौंक पड़ा। ग्लानि से उसका सिर झुक गया, आंखें भर आईं, चुपचाप घर चला आया, क्योंकि अब गिरधारी के पास खेत नहीं थे। लेकिन आदत एक बार जो हो जाती है वो सदियों हमारा पीछा नहीं छोड़ती। गांव के चारों ओर हलचल मची हुई थी। कोई सन के बीज खोजता फिरता था, कोई जमींदार के चौपाल से धान के बीज लिए आता था। कहीं सलाह होती थी किस खेत में क्या बोना चाहिए, कहीं चर्चा होती थी कि पानी बहुत बहुत बरस गया, दो चार दिन ठहर कर बोना चाहिए। गिरधारी ये बातें सुनता और जलहीन मछली की तरह तड़पता रहता। एक दिन संध्या के समय गिरधारी खड़ा अपने बैलों को खुजला रहा था कि मंगल सिंह आए और इधर उधर की बातें करके बोले, गोई को बांध कर कब तक खिलाओगे, निकाल क्यों नहीं देते? गिरधारी ने मलिन भाव से कहा। गिरधारी ने मलिन भाव से कहा, हाँ कोई ग्राहक आवे तो निकाल दूं। अरे एक ग्राहक तो हम ही हैं, हम ही को दे दो। गिरधारी अभी कुछ उत्तर न दे पाया था कि तुलसी बनिया और गरज कर बोला, गिरधर तुम्हें रुपए देने हैं कि नहीं, वैसा कहो। तीन महीने से हिल्ला हवाला करते चले आते हो, अब कौन खेती करते हो कि तुम्हारी फसल को अगोरे बैठे रहें। गिरधारी ने दीनता से कहा, साह जैसे इतने दिनों माने हो, आज और मान जाओ, कल तुम्हारी एक एक कौड़ी चुका दूंगा। मंगल और तुलसी ने इशारे से बातें की और तुलसी भुनभुनाता हुआ चला गया। तब गिरधारी मंगल सिंह से बोला, तुम इन्हें ले लो तो घर के घर ही में रह जाएं, कभी कभी आंख से देख तो लिया करूंगा। मंगल, अरे मुझे अभी तो ऐसा कोई काम नहीं है, लेकिन घर पर सलाह करूंगा। गिरधारी कहा, मुझे तुलसी के रुपए देने हैं, नहीं तो खिलाने को तो भूसा है।
अरे ये बड़ा बदमाश है, कहीं नालिश न कर दे। सरल हृदय गिरधारी धमकी में आ गया। नालिश का मतलब जानते हो, शिकायत। तो सरल हृदय गिरधारी धमकी में आ गया। कार्यकुशल मंगल सिंह को सस्ता सौदा करने का यह अच्छा सुअवसर मिला। अस्सी रुपए की जोड़ी साठ रुपए में ठीक कर ली। यानी जो बैल अस्सी रुपए में बिकने थे उनको साठ रुपए में खरीद लिया। गिरधारी ने अब बैलों को न जाने किस आशा से बांध कर खिलाया था। आज आशा का वह कल्पित सूत्र भी टूट गया। मंगल सिंह गिरधारी की खाट पर बैठे रुपए गिन रहे थे और गिरधारी बैलों के पास विषादमय नेत्रों से उनके मुंह की ओर ताक रहा था। आह, ये मेरे खेतों के कमाने वाले, मेरे जीवन के आधार, मेरे अन्नदाता, मेरी मान मर्यादा की रक्षा करने वाले, जिनके लिए पहर रात से उठकर छांटी काटता था, जिनके खली दाने की चिंता अपने खाने से ज्यादा रहती थी, जिनके लिए सारा घर दिन भर हरियाली उखाड़ा करता था। ये मेरी आशा की दो आंखें, मेरे इरादे के दो तारे, मेरे अच्छे दिनों के दो चिन्ह, मेरे दो हाथ अब मुझसे विदा हो रहे हैं। जब मंगल सिंह ने रुपए गिनकर रख दिए और बैलों को ले चले, तब गिरधारी उनके कंधों पर सिर रखकर खूब फूट फूट कर रोया। जैसे कन्या मायके से विदा होते समय माँ बाप के पैरों को नहीं छोड़ती, उसी तरह गिरधारी इन बैलों को न छोड़ता था। सुभागी भी दालान में खड़ी रो रही थी। छोटा लड़का मंगल सिंह को एक बांस की छड़ी से मार रहा था। रात को गिरधारी ने कुछ नहीं खाया, चारपाई पर पड़ा रहा। प्रातःकाल सुभागी चिलम भरकर ले आई तो वो चारपाई पर न था। उसने समझा कहीं गए होंगे, लेकिन जब दो तीन घड़ी दिन चढ़ाया और वो न लौटा तो उसने रोना धोना शुरू किया। गांव के लोग जमा हो गए, चारों ओर खोज होने लगी, पर गिरधारी का पता न चला। संध्या हो गई, अंधेरा छा रहा था। सुभागी ने दिया जलाकर गिरधारी के सिरहाने पर रख दिया और बैठे द्वार की ओर ताक रही थी कि सहसा उसके पैरों की आहट मालूम हुई। सुभागी का हृदय धड़क उठा। वो दौड़कर बाहर आई और इधर उधर ताकने लगी। उसने देखा कि गिरधारी बैलों की नांद के पास सिर झुकाए खड़ा है। सुभागी बोल उठी, घर आओ, वहां क्या कर रहे हो? आज सारे दिन कहाँ रहे तुम? ये कहते हुए वो गिरधारी की ओर चली। गिरधारी ने कुछ उत्तर न दिया। वो पीछे हटने लगा और थोड़ी दूर जाकर गायब हो गया। सुभागी चिल्लाई और मूर्छित होकर गिर पड़ी। दूसरे दिन कालिका दीन हल लेकर अपने खेत पर पहुंचे। अभी कुछ अंधेरा था। बैलों को हल में लगा रहे थे कि एकाएक उन्होंने एक की देखा कि गिरधारी खेत की मेड़ पर खड़ा है। वही मिर्जई, वही पगड़ी, वही सोटा। कालिका दीन ने कहा, अरे गिरधारी, मर्दे आदमी, तुम यहां खड़े हो और बेचारी सुभागी हैरान हो रही है, कहां से आ रहे हो? ये कहते हुए बैलों को छोड़कर गिरधारी की ओर चले। गिरधारी पीछे हटने लगा और पीछे वाले कुएं में कूद पड़ा। कालिका दीन ने चीख मारी और हल बैल छोड़ वहीं भागा। सारे गांव में शोर मच गया और लोग नाना प्रकार की कल्पनाएं करने लगे। कालिका दीन को गिरधारी वाले खेतों में जाने की हिम्मत न पड़ी। गिरधारी को गायब हुए छह महीने बीत चुके थे। उसका बड़ा लड़का अब एक ईंट भट्ठे पर काम करता है और बीस रुपए महीने कमाता है। अब वो कमीज और अंग्रेजी जूता पहनता है। घर में दोनों जून तरकारी पकती है और जौ के बदले गेहूं खाया जाता है, लेकिन गांव में उसकी उसका कुछ भी आदर नहीं। ये अब मंजूर है। सुभागी अब पराए गांव में आए आए हुए कुत्ते की भांति दुबकती फिरती है। वो अब पंचायत में नहीं बैठती, वो अब मजदूर की माँ है। कालिका दीन ने गिरधारी के खेतों से इस्तीफा दे दिया है, क्योंकि गिरधारी अभी तक अपने खेतों के चारों ओर मंडराया करता है। अंधेरा होते ही वो मेड़ पर आकर बैठ जाता है और कभी-कभी रात को उधर से उसके रोने की आवाज़ सुनाई देती है। वो किसी से बोलता नहीं, किसी को छेड़ता नहीं, उसे केवल अपने खेतों को देखकर संतोष होता है। दिया जलने के बाद उधर का रास्ता बंद हो जाता है। लाला ओंकारनाथ बहुत चाहते हैं कि ये खेत उठ जाएं, लेकिन गांव के लोग अब उन खेतों का नाम लेते डरते हैं। तो बच्चों, ये कहानी थी आपकी बलिदान, यानी कि हरखू के बेटे गिरधारी लाल ने स्वयं को बलिदान कर दिया अपने खेतों पर। इतना लगाव था, इतना प्रेम था। अब आप सभी लोग कमेंट कर सकते हैं कि आपको इस कहानी से क्या सीख मिली, आपको इस कहानी में क्या चित्रण मिला। आपने देखा कि जमींदारी के उस दौर में जमींदारों की वजह से न जाने कितने किसान बेघर हो जाते थे, न जाने किसने कितने किसानों के घर उजड़ हो जाते थे, न जाने कितने किसान भूखों मर जाते थे। ये जमींदारी थी। लेकिन मैं शुक्रगुजार हूं, मैं बहुत बहुत कोटि कोटि धन्यवाद देता हूं जिन लोगों ने हमारी ज़मींदारी उन्मूलन में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया, ज़मींदारी को ख़त्म किया और लोगों को एक दो जून की रोटी मुहैया होने से मुहैया कराई। ठीक है, दो जून की रोटी मुहैया होने लगी। आज उसी की वजह से ज़मींदारी प्रथा चली गई। तृप्तिनाथ तिवारी हैं और सुनील पटेल जी, आ, सुजल यादव जी, निहाल राजपूत हैं, ये ज्ञान सिंधु लवर हैं भाई, बहुत अच्छा लगा हमें। अंकिता जी हैं। देखिए, हम आपका सिलेबस हंड्रेड परसेंट करवा देंगे, ठीक है। हाँ, <clears throat> तृप्तिनाथ तिवारी, करण प्रजापति, शिवांगी यादव।
हे टू द पावर, हमें अपने खेतों से हमेशा लगाव रखना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, खेत आपके, देखिए मुंशी प्रेमचंद की जो कहानी है, इन्हें यूं ही नहीं उपन्यास सम्राट कहा जाता है। उपन्यास सम्राट है मुंशी प्रेमचंद। इन्हें हम कहानी सम्राट कहें तो भी कोई दो राय नहीं है। उपन्यास सम्राट, कहानी सम्राट। अगर कभी जीवन में वक्त मिले तो मानसरोवर, मानसरोवर आठ भागों में, मानसरोवर के आठ भागों में इनकी कहानी संकलित है। मानसरोवर के आठ भागों में इनकी कहानियां हैं और लगभग 350 प्लस कहानियां आपको मिल जाएंगी। मैंने अब तक की सबसे बेस्ट कहानियों में मुझे बूढ़ी काकी एक बहुत अच्छी कहानी, अगर जीवन में समय मिले तो बूढ़ी काकी ज़रूर पढ़ लेना मुंशी प्रेमचंद जी की। अगर जीवन में समय मिले तो इनकी एक कहानी है अलग्योझा, और अलग्योझा का मतलब होता है बंटवारा, तो ये भी कहानी आप ज़रूर पढ़िएगा अगर जीवन में कभी समय मिले तो। ईदगाह तो आप पढ़े ही होंगे, नहीं तो पढ़ लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। और मंत्र कहानी तो आप पढ़े ही हैं, तो पढ़ लीजिएगा अगर नहीं पढ़े हैं तो। मतलब ये कहानियाँ हम सभी के दिलों पर राज करने वाली कहानियाँ हैं और आंखें ज़रूर नम होती हैं। चलिए आज का ये टॉपिक कैसा लगा, अब मैं बताता हूँ आपको इस कहानी में आता क्या है। ठीक है, इस कहानी में आपका आता क्या है, इस कहानी में जो है आपको लिखना क्या आता है। इस कहानी में बहुत ज़्यादा आपको इस कहानी का या तो पूछेगा कि कहानी का आप सारांश लिखिए, ठीक है, कहानी का सारांश पूछेगा, या फिर आप कहानी का कथा वस्तु लिखिए, कथा वस्तु, ठीक है, कथा वस्तु कहे या सारांश कहे या कहानी के आ, कहानी के पात्रों में से किसी मुख्य पात्र का चरित्र चित्रण कीजिए तो आप कर दीजिएगा। इसमें मुख्य पात्र आपका गिरधारी ही है, बस अधिकतर गिरधारी ही सामने आया तो गिरधारी का चरित्र चित्रण आ सकता है, ठीक है। और कहानी की समीक्षा करनी होगी, समीक्षा करनी होगी, ये समीक्षा मैं बता दूंगा कैसे आप करेंगे। फिलहाल मैं समीक्षा की जितनी भी हेडिंग्स आप डालेंगे वो मैं बता दूं, ठीक है। अब आपको जैसे देखिए, सबसे पहले प्रश्न आएगा कि कहानी कला की दृष्टि से, ऐसा प्रश्न आएगा, कहानी कला की दृष्टि से बलिदान कहानी की समीक्षा कीजिए। कहानी कला की दृष्टि से बलिदान कहानी की समीक्षा कीजिए। तो पहली हेडिंग आप डालेंगे कथावस्तु, दूसरी हेडिंग डालेंगे पात्र एवं चरित्र चित्रण, या फिर पात्र डाल दीजिएगा। तीसरी हेडिंग आप डालेंगे, कहानी कला के छह तत्व होते हैं, ठीक है, छह तत्व। तो छह तत्वों पर, छह हेडिंग्स पर ये कहानी पूरी समीक्षा की जाती है। पात्र एवं चरित्र चित्रण हो जाएगा, कथोपकथन हो जाएगा, कथोपकथन या संवाद, ठीक है, कथोपकथन या संवाद। चौथी हेडिंग हो जाएगी, चौथी चौथी हो जाएगी देशकाल, देशकाल एवं वातावरण, ठीक है, देशकाल एवं वातावरण। पांचवी हो जाएगी भाषा शैली, भाषा शैली, और छठी हेडिंग हो जाएगा उद्देश्य, ठीक है। तो अब किसी भी कहानी को जब हम लिखते हैं, ठीक है, किसी को कहानी को जब हम पढ़ते हैं, किसी की कहानी को, तो उसमें सबसे पहले कथा वस्तु होता है। कथा वस्तु मतलब शॉर्ट स्टोरी। कथा वस्तु में आपको शॉर्ट में स्टोरी पूरी लिख देनी होगी कि एक हरखू था और मंगल दीन, मंगल हैं और आपके गिरधारी हैं और हरखू का बेटा गिरधारी होता है और लाला ओंकारनाथ हैं इत्यादि हैं, उन पर कहानी चलती है और उसको अपने खेतों से बड़ा लगाव है और हरखू चला जाता है तो उसके खेत छिन जाते हैं। आप शॉर्ट में लिख दीजिएगा। पात्र एवं चरिचित्रण लिखते समय आप लिखिएगा कि पात्र अधिक नहीं है, फिर भी कहानी के अनुसार पात्रों के हिसाब से कहानी सफल सिद्ध हुई है। इसमें अधिक पात्र ना होते हुए भी कहानी में कहानी में आकर्षण है। जैसे कि इसमें मुख्य पात्रों में आ, कौन है, अभी मैंने बताया ना कि मुख्य पात्रों में गिरधारी तथा हरखू तथा उसकी पत्नी मंगल सिंह और जो भी आपके ओंकार नाथ हैं, तो जितने भी पात्र आपको इसमें मिले हैं उनका नाम लिख दीजिएगा। कथोपकथन ये होता है कि इसकी भाषा, इसके संवाद, इसके डायलॉग्स कहते हैं कैसे हैं, मतलब बहुत अच्छे अच्छे डायलॉग्स जो आपके लाइन, डायलॉग्स की लाइन हो तो वो आप, जैसे कि यहाँ पर कालिका दीन है, कालिका दीन एक पात्र है, यहाँ पर इसने कहा अरे गिरधारी मर्दे आदमी तुम यहाँ खड़े हो, बेचारी सुभागी हैरान हो रही है। तो ये एक क्या हो गया, कथोपकथन हो गया, यानी हम इसको संवाद कहते हैं, इसने जो कहा वो संवाद है। फिर देशकाल एवं वातावरण, इसको मैं लिख के बता दूंगा आपको, कोई टेंशन नहीं है। देशकाल एवं वातावरण की कैसी स्थिति है, कैसा देशकाल कैसा है, मतलब सिचुएशन क्या है। तो ग्रामीण इलाका है, ग्रामीण अंचल की कहानी है और गांव में कृषक जीवन की समस्या पर आधारित ये कहानी है। भाषा शैली क्या है, भाषा सरल एवं हृदयंगम है, पाठक पढ़ते ही उसके हृदय में, पाठक पाठक के इस कहानी को पढ़ते ही उसके हृदय में भाषा समा जाती है। भाषा में बहुत सारे देशज शब्दों का इस्तेमाल भी किया गया है। भाषा में उर्दू के शब्द उर्दू के शब्द के साथ साथ हिंदी के शब्द भी समाये हुए हैं। उद्देश्य क्या है कहानी लिखने का? कृषक जीवन की समस्या पर प्रकाश डालना तथा ज़मींदारों का किसानों के प्रति शोषण को दिखाना। ठीक है, चलिए तो ये कहानी आज की समाप्त होती है। मिलते हैं आपको कल एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। प्लेलिस्ट में अपना सिलेबस पूरा करते रहिए।